Raebareli से सांसद, कांग्रेस के नेता और आपके और हमारे नेता विपक्ष राहुल गांधी को Sultanpur एमपी एमएलए कोर्ट ने दो तारीख को व्यक्तिगत तौर पर पेश होने को कहा है। क्यों कहा है, क्या मामला है पूरा, अब वो जाएंगे या नहीं, इस बारे में आप चलिए इस वीडियो में बात करते हैं। दरअसल मामला यह है कि दो हज़ार अठारह में karnatak चुनाव के समय राहुल गांधी ने बीजेपी के अध्यक्ष अमित शाह पर विवादित टिप्पणी कर दी थी और उसकी वजह से बीजेपी के नेता vijay Mishra ने याचिका दायर कर दी, जिसके बाद पिछले दिनों अट्ठाईस फरवरी को राहुल गांधी को कोर्ट के तरफ से जमानत मिल गई थी। लेकिन तभी ये पता था कि जमानत जो है वो क्षणभंगुर है, उनको जाना तो होगा ही, कोर्ट में पेश होना ही है। तो कोर्ट ने इस बार दो जुलाई को समय दिया है राहुल गांधी को पेश होने को। अब राहुल गांधी जाएंगे या नहीं, या फिर कानून के किताब के पन्ने पलटे जाएंगे, अब ये देखना होगा। इसकी खबर हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। लेकिन एक खबर इसमें और है, आपको बता देते हैं। राहुल गांधी का ये पहला मामला नहीं है जब वो इस विवाद में फंसे हुए हैं। पिछले दिनों मोदी सरनेम से जुड़े उनको परेशान किया था, अब ये नया चुनौती उनके सामने है। नेता विपक्ष की चुनौतियों को और नेता विपक्ष जो हमारे राहुल गांधी हैं उनके क्या क्या चुनौतियां रह रही हैं ये पूरे पांच साल में, ये सब खबर हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आपको बता दें कि राहुल गांधी ने अमित शाह पर क्या टिप्पणी की थी। उन्होंने कहा था कि बीजेपी कहती जरूर है कि वो स्वच्छ राजनीति करती है, उसमें पूरी आस्था रखती है, लेकिन पार्टी का अध्यक्ष खुद हत्या के मामले में आरोपी है। अब ये समझने वाली बात यह है कि उस वक्त बीजेपी के अध्यक्ष अमित शाह। अब इस मामले में राहुल गांधी को दो जुलाई को कोर्ट में पेश होते हैं या नहीं, इस खबर पर हमारी नजर बनी हुई है। कैमरा पर्सन निश्चय के साथ मैं प्रद्युमन पांडे, we yuva news.